सब्सक्राइब कीजिए दाफातिमास किचन को वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हैलो असलाम अलेकुम नाजरेन वलकम टू दाफातिमास किचन आज मैं आप लोग के साथ में ब्रेकफास्ट रेसिपी टीफिन रेसिपी लेकर के आ रही हूँ जो की है आलू सेंडविच बहुती क्विक बन के तयार होंगे और बहुती मजे के बन के तयार होंगे तो वीडियो में एंड तक बनी रही है ताकि आपको समझ में आए कि इसे बनाना कैसे है तो आलू सैंविच बनाने के लिए सबसे पहले हमें आलू ही लगने वाला है तो तीन आलू है जिने मैंने बॉil करके यहां मैश करके रखी हूँ एक मीडियम साइज की प्याज है जिसे मैंने बारिक कट करके रखी हूँ साथ में धन्य की पत्ती ले रही हूँ जितनी चाहे आप उतनी ले सकते हैं तीखे पन के लिए यहाँ पर मैं हरी मिर्चे ले रही हूँ तीन बारिक कटी हुई हरी मिर्चे हैं टैंगी फ्लेवर के लिए यहां पर मैं निम्बू का रस ले रही हूं आधी निम्बू का रस नमक लेंगे अपनी जरुवत के हिसाब से हल्दी पॉडर आधी छोटी चमच जीरा ले रही हूं मैं एक छोटा चमच और इसी के साथ में ब्रेट स्लाइस दे रही हूं यहां पर पांस सेकंड तक के जीरे को पकने के बाद में इसमें मैं हरी मिर्चे एड़ कर देती हूं हरी मिर्ची को भी दस सेकंड तक के लिए मैं फ्राइ कर लोंगी और उसके बाद में मैं इसमें प्यास एड़ कर देती हूं अब प्यास को हमें हलका सा सुनहरा करना है इसलिए मैं इसे चम्मच चलाते हुए फ्राई करती जा रही हूँ टीखे बन के लिए यहाँ पे मैंने स्रिफ हरी मिर्चों को इस्तिमाल करी हूँ अगर आपको लाल मिर्ची पसंद है तो आप वो भी इसमें एड़ कर सकते हैं तो यहाँ देखिए हमारी प्यास जो है वो फ्राई हो चुकी है इतनी ही सुनहरी हमें करना है जदा नहीं करना है तो अब मैंने गैस को बन कर दी हूँ और गैस बन करने के बाद में मैं इसमें नमक एड़ कर देती हूँ और नमक को भी अच्छे से मिक्स कर देती हूँ साथ में हल्दी पॉडर भी एड़ कर दूँगी क्योंकि अभी फ्राई पैन जो है गरम है तो हल्दी हमारी पक जाएगी तो यहां देखिए हल्दी भी हमारी पक गई है तो अब इसमें मैं एड़ कर देती हूँ आलू अब आलू को मैं अच्छी तरीके से मैश करते हुए इसमें मिक्स कर लेती हूँ हलके से खट्टे पन के लिए यहां पर मैंने इसमें निम्बू का जूस ले रही हूँ अगर आपके पास में वो नहीं है तो आप इसमें चाट मसाला या अमचूर पॉडर भी एड़ कर सकते हैं तो यहां देखिए जो हमारा आलू है अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है तो यहां देखिए जो हमारा बैटर है वो रूम टेंपरेशर में आ चुका है तो अब जो ब्रेट स्लाइज है उसमें इस तरीके से हमारे बैटर को फैला के इसमें सबतर भी स्प्रेट कर लेना है आप चाहे तो bread slice में पहले sauce भी spread कर सकते हैं लेकि यहाँ पर मैं नहीं कर रही हूँ मैं directly आलू को इस तरीके से spread कर रही हूँ तो यह देखे मैंने अच्छी तरीके से आलू को इसके अंदर फिल कर दी हूँ फिर यहाँ पर एक grilling pan ली हूँ मैंने इसमें butter या oil आप grease कर लीजिए और इसके उपर फिर अपना sandwich रख दीजिए अगर आपके पास में grilling pan नहीं है तो आपके पास जो normal तवा होता है normal pan होता है आप वो भी इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आपके पास में sandwich maker है तो आप उसका भी इस्तिमाल कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए एक तरफ से हमारा sandwich तयार हो गया था बहुत ही मज़ी के यह बनके तयार हुए आपको एक बास ज़रूर इसे अपने घर पर ट्राय करिए और रेसीपी अगर अच्छी लगे तो लाइक जरू कीजिए सो नाजरी ने अपना बहुत सारा ख्याल रखी दूआ में मुझे भी जरू याद रखे अलाफीज